आरे साथ बाचीत के लिए बिदी के जो जानकार हैं वो जोड़े हम उनसे बात करेंगे अधिवक्ता दिनिस दिख्चित जी हैं सर आप कैसे देखते हैं इस कानून नहीं बहुत बढ़िया कानून है और उत्तरप्रदेश सरकार को सभी लोगों को बधाई देना चाहिए जो बढ़िया चीज़ों उस पर सभी लोगों को समर्थन करना चाहिए और यह अच्छा कानून है और मुझे लगता है कि समाज को एक नई दसा और नई दिसा देगा यह कानून और जो लोग जैसे कि जो एक प्यापार और या यह कहें कि एक साजिस जो चल लई थी इस समाज मे कि लब जहाद के नाम पर गलत नाम बता करके गलत पता बता करके अपनी पहचान चूपा करके यह सब चीज़े हो रही थी और यह नहीं है कि यह सिर्फ एक पक्ष से हो रहा था यह दोनों पक्षों से हो रहा था चुकि समाज में धिने दिने इतना तना तनाव भ्याप्त ह हели चुका है कि दोनों पक्ष एक दूसरे के ऊपर इस प्रकार का जो भी अपने हाँ जो भी धर्म संप्रदाये हैं उसके दोनों कि या तीनों पक्ष या चारों पक्ष सभी कर रहे थे तो निश्चित रूप से यह एक सजहा का Listen Kaj with dasvanια प्रावधान की सजहा कि इसके रवाधान बता है कि बतलाव कि यह मैंना है कि भारत की संसद कर दो किर दो होता है कि इसे एक राजा ने सोच लिया और उसको उठा करके जैसे दंड की बात आपने की तो दंड जो इतना कड़ा रखा गया है दंड को इतना कड़ा नहीं रखना चाहिए आप IPC उठा के देख लीजिए IPC का कभी दूरुपयोग होते हुए आप नहीं देखेंगे लेकिन जो भी इस पेसल भारत क संसद ने पास किया है भारत की संसद ने अगर IPC में कोई चेंजिंग कर दी है उसका दूरुपयोग होते हुए आप देखेंगे तो सजा जो है उस सजा पर विचार करना चाहिए और सजा को थोड़ा सा इस हिसाब से रखना चाहिए जैसा लब जिहाद को इतना बड़ा जो कानून का विचार आपने उठाया उस पर हम यह बता रहे हैं कि कानून अच्छा है लेकिन जो सजा है वह बहुत ज्यादा है ऐसा नहीं होना चाहिए आपका नाम आनंद कुमार यादा आप कैसे देख रहे हैं अगर इस यह प्रारूप समाज में यह कानून लागू होत सब्सक्राइब को भी इस चीज का निर्मान करना चाहिए था सोच समझ कि हम जो सजा का प्रावधान रखे हैं उसको कितना किया जाए कि ज्यादा बहुत बहुत अच्छी बात बताई है और वहीं सही है जो गुरूजी ने हमारे बताए हैं आपको समाज में देखते होंगे अनेक लोगों से मिलते होंगे ये तो ठीक है लेकिन मिलते होंगे तो आपो क्या लगता है ये इस कानून ठीक है लेकिन जैसा गुरूजी ने बताया कि इस पर अधिक्तम उनकी बात को सई ठराने बहुत आप समाज के कई ताने बाने को देखे होंगे समझे होंगे एक पक् क्या वहां यहां कन बहुत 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 बदाई है तबसदरकार कूंध यह कहनाहन जैसे कि जो सजा की बात अ रही है उसे यह इस तरह के अपरादों तो इसमें यह भी वेवस्ता होनी चाहिए कि यह भी पता करना चाहिए कि इन लड़कों के पीछे कौन है वह साजिसकरताओं को बेनकाब करने की जरूरत है बच्चे क्या 18-20 साल के बच्चे हैं उनको बरगला दिये और उनको अब उम्रिकायद की सजा देंगे तो यह सराहनी है